खिखे आज हम लोग क्या देखते हैं drama किरिया होता है जिसको क्या कहा जाता है metabolism कहा जाता है अब जहां भी जैवरेशाइनव कदेविक एब तो व्यक्त लीग ठीक है तो वेस्ट प्रोड़क्ट जो निकलता है वह अलग-अलग तरीके से हमारेठी से क्या हो सकता है निकल सकता तो पहले तो बेंक और सा वेस्ट है जो सरीर से निकालना क्या है ज़रूरी है पहला तो carbon dioxide दूसरा फीकल matter जो होता है फीकल matter तीसरा जिसको निकालने क्या आवध सकता है वह nitrogenous जिसको क्या कहते है nitrogenous 총 अब देखें क्या है बहुत लोगे manum misconception होता है कि carbon dioxide निकालना भी क्या है participation है लेकिन देखिए Carbon dioxide जो हमारे सरीर से निकलता है वो जिस माध्यम से निकला को एक्स हेलेशन कहते हैं exhalation कहते हैं जो किसका part है Respiration का part स्वशंका क्या होता हृँ हिसा होता है मानव शरीर से Phekal matter बाहर निकालने की घतना को Phenomenon को क्या कहते हैं डीफी केसन कहते है और नाइट जीनियस व viveσ्ट नाइट रोजिनेजी अवसेस में क्या-कायता है जासे आपको अमोन्या आ गया क मान्या यूरिया हो गया गभिए अथी सरा यूरिक हमल हो गया तो नाइट रोजीनी अवसेस अगर सरीर से बाहर निकाला जाता है तब उस प्रकिरिया को क्या कहते हैं एक्सक्रीशन कहते हैं या उसको क्या कहते हैं उत्सर्जन कहते हैं ठीक है सरीर के बाहर नाइट्रोजनी अवसेस निकालने की प्रकिरिया को क्या कहा जाएगा उत्सर्जन मानव सरीर में बहुत सारा वेस्ट प्रोडक्ट होता है कौन-कौन जिसका हमारे सरी में कोई उपयोग नहीं, जैसे carbon dioxide, fecal matter, nitrogenous waste, carbon dioxide किस प्रकिरिया के द्वारा बाहर निकलता है, respiration के द्वारा, स्वसन के द्वारा, fecal matter जो निकलता है, वो किसके माध्यम से, defecation के माध्यम से, nitrogenous waste, सरीर से बाहर निकलने के ही प्रकिरिया को क्या कहेंगे, उत्सर्जन कहेंगे, excretion कहेंगे, और nitrogenous FCS में कौन-कौन आ जाएगा, ammonia, urea, uric acid हो जाएगा, ठीक है, इसको note कर जाते हैं, कि उत्सर्जन की आवशक्तिया क्या है, need क्या है, तो हम बताएं, metabolism के दौरान क्या होत है, nitrogenous waste का क्या होता है, production होता है, अगर हमारे सरीर में ज्यादा देर तक रहे, तो हमारे लिये क्या हो सकता है, हानिकारक्सिध हो सकता है, इसलिए आवशक्तिया कर्ने के लिए, जिस अंग का आवश्यक्ता होता है उसको क्या कहा जाता है excretory organ कहा जाता उत्सर्जक अंग कहा जाता वैसा अंग जो उत्सर्जन में मदद करता है उसे क्या कहा जाता है excretory organ कहा जाता जैसे मानम में देखा जाए तो मानम में जो kidney है वरिक होता है वह क्या होता है एक्सक्रिट्री ओर्गेन होता है या हमारे सरीर से नाइट्रोजिनस वेस्ट को क्या करता है बाहर निकालता है और देखिएगा किड्नी का जो मूल इकाई होता है उसको क्या कहा जाता है नेफरोन कहा जाता है यह question पूछता है कि वरिक का मूल इकाई क्या है तो नेफरोन है और वरिक के अध्यन को क्या कहा जाएगा तो कहते हैं नेफरो लॉजी नेफरो मतलब यहाँ पर क्या हो गया नेफरोन और लॉजी मिन्स क्या हो गया अध्यन तो मानद में उत्सरजक अंग एक्सक्रिट्री और often क्या होता है किड़नी होता है कीडनी के मूल इकाई को बैसिक यूनिट को क्या करते हैं नेफ्रोन करते हैं और कीडिनी के अध्यन को क्या कहा जाता है नेफ्रोलोजी कहा जाता ठीक के इसको दक करम लॉजा Back कि मतलब उतसरजन के आधार क्या किया गया है जीब को तीन भागों में किया किया गया है बाता गया तीन वरकों में पहला अमोनीयो टेलिक दूसरा जा यूरियो टेलिक हज sık 3 को टेलिक नाम से decide गया आनि कि अमोनिया तो वैसे जीब जो क्या चीज का उत्सर्जन करते हैं उसको क्या कहा जाता है अमोनियो टेलिक कहते हैं और अमोनिया के उत्सर्जन के घटना को फेनोमेनन को अमोनियो टेलिज्म कहा जाता है अमोनियो टेलिज्म कहा जाता है फिर से रिपीट करे वैसा जीव जो अमोनिया का उत्सर्जन करे वैसे जीव को अमोनियो टेलिक कहेंगे और ऐसे फेनोमेनन को क्या कहा जाएगा Ammonio-Telism वैसा Jeeve जो यूरिया का उतसर्जन करता हो उसको यूरियो टेलिकанд जीब कहा जाता है और ऐसे घटना को क्या कहा जाएगा यूरियो टेलिज्म कहा जाएगा और वैसे जीब जो यूरिक अमल यूरिक एसीड का उतसर्जन करते हैं उसको यूरी को टेलिक कहा जाता है और इस फियनोमेनन को घटना को यूरी को टेलिजम कहा जाएगा अब यहां पे एक चीज़ा लेजिए अब अमोनिया निकालना है सरीर से तो ज्यादा पानी की आवाशक्ता होती है क्योंकि अमोनिया को पानी में गोल के तब सरीर के बाहर क्या कर पालना पड़ेगा अधिक पाने की पानी की जौत होती है तो ऐसे जीव कहां पाए जाएंगे जल में पाए जाएंगे तो जलिये जीव जो होते हैं वह समानिता आपको क्या होते हैं अमोनियों टेलिकोत्ने जो फीस है कुछ मचलिया है वह उसका जो एक्सक्रिटरी प्रोडक उतना ज्यादा जल कावशक्ता नहीं होता है तो जो हुमन सब है हम लोग जो है हम लोग आपको क्या हो जाएंगे यूडियों टेलिक हो जाएंगे यूडिक आमल निकालने के लिए बहुत कम जल में क्या हो सकता है यूडिक आमल निकल सकता है तो लिजर्ड हो गया या सब है वह सब किसुमें आजायेगा अमोणीयो लिक क्यां तर्गता आएगे- मानम जो है वह किसमें आएगा यूडियो टेलिक और कुछ लिजर्ड और जो बर्डेस है वह किसमें आ जाएंगे यूडी को कि अनगे ठीक इसको नॉट कर ली झाल